प्रहार टाइम्स की न्यूज देखने के लिए फेस्बूक पर लाइक करें, यूटूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइक उन दबाना न बोलें महें स्राम अदिन खान और आम देख रहे हैं प्रहार टाइम्स पास में हुआ है, उस वक्त घर में मा और उसकी दो बेटियां सो रही थी, हास्ता होने के बाद मा अपनी दोनों बेटियों के साथ मलबे में फसी हुई थी और मौके पर दमकल विभाग की रिस्क्यू की दो टीम भी पहुच गई थी, कुछ देर कोशिस करने के बाद उसकी मा और उसकी एक बेटी को बाहर निकाला गया, मगर उसकी एक जो दूसरी बेटी थी उसे बाहर नहीं निकाल पाए क्योंकि छत का जो बचा हुआ हिस्सा था वो टुकडों टुकडों में गिर रहा था, करीब चार घंटे के बाद कड़ी मशक्कत करने के बाद मलबे से उसकी दूसरी बेटी को भी बाहर निकाला गया, बताया जा रहा है कि हाथसा सुबा के वक्त हुआ था, उसकी धर में मा पूरलिमा और उनकी दू बेटियां सो रही थी, और जो पिता है वो नाइट डूटी पर गए हुए थे, वहरहाल इमारत की छत गिरने के वज़े से ये तीन करते हैं